हाय गाइस, मैं अजय कंबोज और आज हम बात करेंगे अपने सिक्सटीन स्टेप के बारे में, हमारे how to set अपने बिजनेस गाइड का, जो है closing the sale. हमने बेसिक फंडामेंटल्स बिजनेस के कंप्लीट कर लिए हैं, हमने Promotion कर लिया है, हमने मार्केटिंग कर ली है, हमने sales का पार्ट कर लिया, हमने ऑर्डर कलेक्ट कर लिया है, हम अपने कस्टमर को इंक्रीज कर रहे हैं कि वो ज़्यादा से ज़्यादा हमें ऑर्डर दे। तो जो अब स्टेप आता है वो ये आता है कि हमने जो ऑर्डर लिया है उनको सप्लाई करे और उसके अगेंस्ट की पेमेंट जो होगी उसको हम कलेक्ट करें। किसी प्रोडक्ट को सेल आउट करना या बेचना ही केवल कंप्लीट नहीं होता, उसके अलावा जो मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग होती है वो पेमेंट कलेक्ट करना होता है। और उस इंडस्ट्री में जहाँ क्रेडिट बहुत कॉमन होती है, अगर हम फार्मा इंडस्ट्री की बात करते हैं, कॉस्मेटिक्स की बात करते हैं, दूसरी इंडस्ट्रीज़ में भी ज़्यादातर इंडस्ट्रीज़ में क्रेडिट बहुत कॉमन है। आप जो अपना मटीरियल सप्लाई करते हैं वो क्रेडिट टर्म पे ही सप्लाई करते हैं, वहाँ पर पेमेंट काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। एक सेल ट्रांजेक्शन तभी कंप्लीट मानी जाती है जब आपने कोई अपने Service या अपने प्रोडक्ट को जो बेचा है उसके अगेंस्ट आप अपनी पेमेंट को रिसीव कर लेते हैं। Closing the sale basically एक sales प्रोसेस को कंप्लीट करने का प्रोसेस होता है। डिफरेंट इंडस्ट्री के लिए उसका मीनिंग थोड़ा डिफरेंट हो सकता है। यहाँ पे जो हम रेफ़र कर रहे हैं closing the sale का, उसका मीनिंग यही रहेगा कि हम उस प्रोडक्ट को जो हमने ऑर्डर रिसीव किया है उसको सप्लाई करते हैं और उसके अगेंस्ट हम पेमेंट रिसीव करते हैं। पेमेंट कलेक्शन का मतलब यहाँ पे ये नहीं है कि आपने प्रोडक्ट को सप्लाई किया और साथ के साथ ही आपने पेमेंट रिसीव कर लिया। पेमेंट आपकी जो टर्म एंड कंडीशन है उसके अगेंस्ट आप रिसीव करेंगे। मे बी थर्टी डेज का आपका क्रेडिट टर्म है, वन वीक का है, टू मंथ का है, जिस भी वे में है आप प्लस माइनस पाँच या चार दिन लगा के चल सकते हैं। उसके अगेंस्ट जो आप पेमेंट रिसीव करते हैं उसको यहाँ पे हम रेफ़र कर रहे हैं। हमने अपने पिछले स्टेप में डिस्कस किया था कि आपको किसी भी कस्टमर के साथ जुड़ने से पहले उसकी रेपुटेशन को जांच लेना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि हो सकता है आप कितना भी सप्लाई कर दें, कितना भी ऑर्डर आप मार्केट से उठा सकते हैं, लेकिन अगर आप उसके अगेंस्ट पेमेंट कलेक्ट नहीं करते तो आपकी जो वो sales ट्रांजेक्शन है उसको कंप्लीट नहीं माना जाएगा और वो आपके बिजनेस को अपग्रेड या अपर साइड ले जाने की बजाय आपको डाउनग्रेड करेगी, आपके बिजनेस को नुकसान ही पहुँचाएगी। ज़्यादातर पर्सनस को लगता है कि मार्केट के स्टार्टिंग पीरियड में आपको बेचना, मार्केट में प्रेजेंस बनाना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आपका प्रोडक्ट मार्केट में एक बार चल जाएगा उसके बाद पेमेंट आना आपका शुरू हो जाएगा, लेकिन ज़्यादातर केसेज में ऐसा नहीं होता, क्योंकि पेमेंट आपको रूटीनली चाहिए। जैसे ही आप पेमेंट कलेक्ट नहीं करेंगे तो आपके बिजनेस को नुकसान होगा। तो आपको जो आपकी फर्स्ट ट्रांजेक्शन है उससे ही पेमेंट कलेक्शन पे ध्यान देना है, आपको प्रोडक्ट को बेचना है और उसकी पेमेंट जितनी जल्दी से जल्दी आप म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग जो टर्म एंड कंडीशन है उसके अगेंस्ट आप रिसीव कर ले, उतना ज़्यादा बेटर रहता है। अगर हम sales को बिजनेस का ब्लड मानते हैं तो जो पेमेंट है वो ऑक्सीजन है। हम बिना ऑक्सीजन के सर्वाइव नहीं कर सकते। उसी तरह हम बिजनेस में बिना पेमेंट कलेक्शन के सर्वाइव नहीं कर सकते। हम लिमिटेड पैसा ही मार्केट में बाहर से लगा सकते हैं। तो आपको ज़्यादा ध्यान देना है कि पेमेंट कलेक्शन भी उतना इंपॉर्टेंट है जितना सेलिंग पार्ट होता है, क्योंकि अगर आप एग्जांपल के तौर पे भी लगाते हैं तो एक लाख की अगर आप सेल आउट करते हैं मंथली बेसिस पे और उसका 98 परसेंट आप कलेक्ट करते हो पेमेंट को, वो ज़्यादा बेटर है कि अगर आप पाँच लाख पर मंथ करते हो और उसका एट्टी परसेंट ही पेमेंट आप कलेक्ट कर पाते हैं तो। इनिशियल स्टेज पे पेमेंट कलेक्शन इसलिए भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है क्योंकि अगर आप टाइमली पेमेंट कलेक्ट नहीं कर पाते हैं तो आप में इतनी कैपेसिटी नहीं होती, आपके पास इतने रिसोर्सेज, इतना फंड नहीं होते कि अगर आपका पेमेंट मर जाता है मार्केट में तो आप सर्वाइव कर सको। तो अगर आप टाइमली आपके कस्टमर आपको पे नहीं कर रहे हैं तो बहुत सारे चांसेज है कि आप अपने वेंडर्स को भी टाइमली पे नहीं करेंगे, जिसका अल्टीमेटली ये डिसीजन निकलेगा, ये आउटकम निकलेगा कि आपका स्टॉक अवेलेबल नहीं रहेगा आपके पास और जो लॉन्ग टर्म में आपके बिजनेस के लिए हानिकारक होगा। अप्रोक्सीमेटली जो 50 परसेंट बिजनेसेज है वो अपने स्टार्टिंग के फर्स्ट फाइव इयर्स में फेल हो जाते हैं। उनका जो मेन, उनमें से जो मेन कारण होते हैं वो उन परसेंट जो वर्किंग कैपिटल और मिसमैनेजमेंट ऑफ फाइनेंस है वो की फैक्टर रहते हैं उनके लिए। तो क्योंकि आप बाहर से ज़्यादा पैसा इन्वेस्ट नहीं कर सकते, आप कितना इन्वेस्ट करेंगे, आप बैंक के पास एक बार चले जाएंगे, दो परसेंट दो बार चले जाएंगे, आपके पास लिमिटेड सेविंग्स होगी। तो एक लेवल पे आके आपके बिजनेस को इतनी इनकम जनरेट करना ज़रूरी है कि वो आपके बिल्स भी निकाल सके, अपनी वर्किंग कैपिटल भी निकाल सके और फ्यूचर में जो इन्वेस्ट करना है वो भी निकाल सके। और ये जो इनकम है वो आपको आपके प्रोडक्ट या सर्विस को सेल आउट करके और उसके अगेंस्ट पेमेंट कलेक्ट करके ही आ सकती है। आपको अपने बिजनेस के इस पार्ट को इग्नोर नहीं करना है, क्योंकि स्टार्टिंग लेवल में इस लेवल को इग्नोर करके आप अपने बिजनेस को आसानी से सेटअप कर सकते हैं, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। लेकिन अगर आप इसको इग्नोर करते हैं तो आपको अपने बिजनेस को सस्टेन करना, ग्रो करना काफ़ी मुश्किल हो जाएगा, क्योंकि आपको सभी तरह के कस्टमर मिलेंगे, कुछ अच्छे भी मिलेंगे जिनकी पेमेंट अच्छी रहेगी मार्केट में, कुछ ख़राब भी मिलेंगे जो पेमेंट आपकी मार लेंगे, आपकी पेमेंट को ड्यू टाइम पे नहीं देंगे। तो ये आप पे है कि आप अपने बिजनेस की जो ट्रांजेक्शन है उनको कैसे हैंडल करते हैं। तो ये आपको ही डिसाइड करना है कि आप इस पार्ट को इग्नोर करके चलते हैं या इस पे अमल करके चलते हैं। ये हमारी how to set up new business guide का लास्ट पार्ट था। उम्मीद करते हैं कि हमारी जो ये हमने एक सीरीज चलाई थी उससे आपको काफ़ी मदद मिली होगी। Thanks for watching.